हेलो गाइस, तो आज हम लोग फिर लेके आ चुके हैं एक नया वीडियो। आज का टॉपिक होने वाला है वो कल के मार्केट के व्यू के ऊपर होने वाला है, जो कि अपना वीकली लास्ट मार्केट सेशन होने वाला है। उसके बाद हमारे कुछ फेस्टिवल स्टार्ट हो जाएंगे, जैसे कि अपना क्रिसमस और उसके बाद न्यू ईयर। तो आज हम लोग उस लेवल्स के बारे में बात करेंगे जो कि मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, कहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आने वाली है और कहाँ से दोबारा से एंट्री मिल सकती है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। हम लोग आते हैं डायरेक्ट पहले NIFTY के चार्ट के ऊपर और बात करेंगे उसके लेवल्स के बारे में। तो जैसे कि आज हम लोग NIFTY के चार्ट को देखेंगे तो बहुत अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली है। पूरा ये गैप ऑलमोस्ट इसने फिल कर दिया और फिर प्राइस वहां से अच्छी खासी रिकवर हो गई। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे कल के लिए जो अपना व्यू होने वाला है वो कल के लिए मार्केट ने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अपने रेजिस्टेंस के पास ही यहाँ पे क्लोजिंग दी है। अब यहाँ पे देखें तो जब हम लोग ये वीडियो शूट कर रहे हैं तो इस टाइम क्या है अपना गिफ्ट NIFTY ऑलमोस्ट 170 पॉइंट ऊपर चल रहा है और DOW JONES लगभग दो सौ अस्सी नब्बे के आसपास ऊपर अभी ट्रेड कर रहा है। तो अब अगर इसके अकॉर्डिंग मार्केट के अंदर अगर गैप अप होती है, किसी प्रकार से बड़ी गैप अप देखने को मिलती है, जो ये लेवल है वो इक्कीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्कीस हज़ार छः सौ का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है NIFTY के लिए। अगर उसके नीचे किसी प्रकार से अगर उसके आसपास कोई भी रिजेक्शन देखने को मिलती है हमें मार्केट के अंदर, तब एक अच्छा खासा फॉल हमें देखने को मिल सकता है। तो हमें ये लेवल ध्यान रखना है। मतलब ये जो अपना लेवल मैं थोड़ा नीचे से लेके आऊँगा यहाँ, यहाँ पे आ, अपना इक्कीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्कीस हज़ार छः सौ का जो लेवल होने वाला है वो NIFTY के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और उसको क्रॉस करना इतना आसान नहीं होगा। हाँ, अगर उसके ऊपर सस्टेन करता है तो हम लोग ऊपर जाएंगे, लेकिन अभी हम लोग सिर्फ लेवल्स को फॉलो करेंगे। बात करते हैं नीचे सपोर्ट लेवल की। ऑलरेडी मार्केट ने अभी तक रेजिस्टेंस के पास ही क्लोजिंग दी है। कोई नहीं जानता कि अभी, अभी DOW JONES कब तक ट्रेड करेगी और उसमें क्या फॉल देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी ऑलरेडी वो रिजेक्शन पे है। अगर DOW JONES ने भी थोड़ा अगर साथ दिया और NIFTY ने ऑलरेडी रेजिस्टेंस के पास ही क्लोजिंग दी है, तो इसके बाद हो सकता है कि फॉल देखने को मिल जाए, क्योंकि एक ब्रेक ब्रेकडाउन हुआ था, फिर यहाँ पे थोड़ा नीचे गई, सपोर्ट मिला और फिर बैंक्स जो थे ICICI bank, Axis bank plus आज जो लीड किया है रिलायंस ने और उसके बाद एचडीएफसी बैंक ने, इस वजह से मार्केट में सडन यहाँ पे अपसाइड देखने को मिला है। तो ये तो अपना रेजिस्टेंस हो गया, ऑलरेडी ये रेजिस्टेंस के पास ही क्लोज हुई है। तो इसका हमें वेट करना है कि ये इक्कीस हज़ार पाँच सौ से लेकर छः सौ के बीच का, और यहाँ जो अभी मार्केट ने आज क्लोजिंग दी है वो इक्कीस हज़ार तीन सौ सत्तर से लेकर इक्कीस हज़ार दो सौ अस्सी का जो रेंज होने वाला है वो एक अच्छा खासा हर्डल था। अगर यूएस अगर यहीं पे क्लोज हो जाती है तो उसके अकॉर्डिंग अगर मार्केट ओपन होती है तो हो सकता है गैप अप हो और इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके यहाँ पे यहाँ पे फॉल देखने को मिले। अब ये तो बात हो गई अपने NIFTY की रेजिस्टेंस की बात की हमने। उसके बाद देखते हैं एक सपोर्ट की। अगर ये सपोर्ट हम लोग देखें, एक ये सपोर्ट बना है जो कि आज के दिन में यहाँ से डाउनफॉल आने के बाद एक रिकवरी आई है।
तो 21,220 से लेकर 21,180 का जो लेवल है वो इंपॉर्टेंट होने वाला है NIFTY के लिए। उसके नीचे मतलब 21,180 के नीचे अगर NIFTY सस्टेन करना स्टार्ट कर जाती है तो अपने को डाउन साइड में टारगेट मिल सकते हैं इक्कीस हज़ार सत्तर, उसके बाद इक्कीस हज़ार प्लस के रेंज देखने को मिल सकते हैं, मतलब डाउन साइड के अंदर। और हो सकता है एक बार NIFTY अपने को इक्कीस या सॉरी बीस हज़ार आठ सौ अस्सी या फिर बीस हज़ार आठ सौ के लेवल दिखाता हुआ दिख जाए, क्योंकि प्रॉपर एंट्री अभी नहीं हुई है NIFTY की इस जोन के अंदर। तो अगर यूएस ने थोड़ा सा भी यहाँ पे करेक्शन दिखाया तो अपने को डाउन साइड में अच्छे खासे टारगेट देखने को मिलेंगे। बात करते हैं bank NIFTY के लेवल्स के बारे में। अगर bank NIFTY के लेवल्स की हम लोग बात करते हैं तो आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखें तो ऑलमोस्ट पूरे डिमांड जोन के अंदर इसकी एंट्री हुई। एंट्री होने के बाद इसने अच्छा खासा अपसाइड दिखाया, प्लस बैंकिंग जो सेक्टर थे उसके सारे स्टॉक ने बहुत अच्छी खासी मूव दिखाई है। तो अब यहाँ पे देखिए इसके लेवल्स के बारे में जो कल के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इसने प्रॉपर एक बहुत अच्छे खासे हर्डल के पास आने के बाद इसने क्या किया है, क्लोजिंग उसी के आसपास इसने दी है। मतलब ये देखें तो ये जो इसका लास्ट जो हर्डल होने वाला है उसी के पास इसने क्लोजिंग दी है। अगर यूएस मार्केट को फॉलो करते हुए कोई भी गैप अप होता है जो कि अड़तालीस हज़ार से लेकर अड़तालीस हज़ार दो सौ बीस का जो लेवल होने वाला है, ये जो 220 पॉइंट जो रेंज होने वाले हैं उसके पास से एक फॉल देखने को मिलना चाहिए। लेकिन अगर किसी भी प्रकार से अगर अड़तालीस हज़ार दो सौ बीस के ऊपर bank NIFTY सस्टेन करने में सफल रहती है तब अपने को अप साइड में बहुत अच्छे खासे टारगेट मिल सकते हैं। तो अभी की मार्केट थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, अभी हो सकता है बीच में एक फॉल ऐसा देखने को मिले जिसका हमने कभी एज्यूम नहीं किया होगा, क्योंकि अभी के टाइम में हो सकता है जैसे फेस्टिवल आ रहे हैं तो यहाँ पे जो बिग प्लेयर्स हैं वो अपना सारा माल यहाँ पे सेल आउट करके अपना फेस्टिवल मनाने जाएंगे, तो उस वजह से भी मार्केट एक बार गिर सकती है। तो इस टाइम में थोड़ा ट्रेड करना, लेस क्वांटिटी में ट्रेड करना बेटर होगा और ज़्यादा बल्क में क्वांटिटी बाय करना हो सकता है जब मार्केट एक तरफा रिवर्स करे तो बड़ा लॉस हो सकता है। तो अभी तो मेरा यही सजेशन होगा कि कम से कम क्वांटिटी में ट्रेड करें। बाकी वॉल्यूम की भी काफ़ी दिक्कत आने वाली है, क्योंकि अभी जो फॉरेन इन्वेस्टर है वो भी यहाँ से छुट्टी हो जाएंगे। तो ये ध्यान में रख के चलना है कि मार्केट अभी कोई भी बड़ा ब्रेकआउट दे, लेकिन हमें ट्रेड छोटे छोटे लेवल्स को फॉलो करना है, छोटे प्रॉफिट बुकिंग करनी है और जितना कम से कम हो सके उतना ही कम ट्रेड लेना है। मतलब ज़्यादा बल्क में हर एक दस ट्रेड में हमें एंट्री नहीं ले लेनी है। अब ये तो अपना रेजिस्टेंस हो गया, बात करते हैं इसके सपोर्ट लेवल की। तो अगर bank NIFTY में अगर एक प्रॉफिट बुकिंग भी आती है तब अपने को ये जो लेवल देखने को मिल रहा है जो कि सैंतालीस हज़ार पाँच सौ से लेकर सैंतालीस हज़ार पाँच सौ से लेकर सैंतालीस हज़ार तीन सौ बीस का जो लेवल है वो bank NIFTY के लिए एक अच्छा खासा सपोर्ट होगा कल के लिए। लेकिन अगर उसके नीचे सैंतालीस हज़ार तीन सौ के नीचे अगर सस्टेन करना स्टार्ट करती थी BankNIFTY, तब अपने को डाउन साइड में सैंतालीस हज़ार एक सौ, उसके बाद छियालीस हज़ार नौ सौ सत्तर के टारगेट यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं BankNIFTY के अंदर। तो बात करते हैं अगले लेवल्स के बारे में, जो कि अपना अगला लेवल्स होने वाला है अपना BIOCON का। अब BIOCON की अगर हम लोग बात करेंगे तो एक हमने कल की वीडियो में भी आपके साथ शेयर किया था कि कोई भी डाउनफॉल देखने को मिलता है तो यहाँ से एक स्टॉप लॉस रख के ट्रेड किया जा सकता है। आज की क्लोजिंग बहुत अच्छी खासी हुई है। कोई भी अगर आज के हाई के ऊपर, जो आज का हाई था दो सौ सैंतालीस का, अगर उसके ऊपर सस्टेन करने में सफल रहती है, अगर आपने ऑलरेडी पोजीशन ले रखा है तो बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे रिस्पेक्ट करते हुए आप, आप अच्छे खासे प्रॉफिट में होंगे। लेकिन कोई भी अगर यहाँ पे एक अच्छा खासा आज के हाई को क्रॉस करता है, सस्टेन करता है, तो पहला टारगेट अपना दो सौ बावन, दो सौ छप्पन का होने वाला है और हो सकता है आने वाले टाइम में अपने को दो सौ पैंसठ प्लस के टारगेट भी BIOCON में देखने को मिल सकते हैं। तो ये अपने को रडार में रख के चलना है। बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में, तो अपना अगला स्टॉक होने वाला है IRCON. आज देखा तो बहुत अच्छी खासी फॉल आई और फॉल देखने को मिली, जो यहाँ पे ऑलमोस्ट लोगों को इसने ट्रैप कर लिया और आज की जो क्लोजिंग मिली है वो अच्छी खासी हुई है। तो अगर हम लोग आज के लो को स्टॉप लॉस माने, जो कि एक सौ अट्ठावन या फिर एक सौ सत्तावन का भी हम लोग मान सकते हैं, वहाँ से इसके अंदर जो अपसाइड के जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं वो एक सौ पिछहत्तर और उसके बाद एक सौ अस्सी, और जैसे ही ये एक सौ बयासी के लेवल को क्रॉस करता है एक बड़े सारे टारगेट देखने को मिल जाएंगे। आ, रेलवे स्टॉक्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे डिमांड जोन में आए हैं, तो उसको अपने रडार में रख के चलना है। इसी प्रकार ये IRCON भी है। बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में, तो अगला स्टॉक भी अपना IRCON सॉरी रेलवे स्टॉक ही होने वाला है, जिसका नाम होने वाला है RVNL. इसने भी बहुत अच्छा खासे डिमांड जोन के अंदर इसने एंट्री दी, फिर दोबारा इसके अंदर एक रिकवरी आज के दिन में देखने को मिली, बहुत अच्छी खासी इसने रिकवरी दिखाई है। तो अगर इसमें एक स्टॉप लॉस रखा जाए एक सौ चौंसठ का या फिर एक सौ बासठ का, तो इसमें एक ट्रेड जनरेट की जा सकती है, जहां पे पहला टारगेट तो होगा एक सौ बयासी पिचासी का, और जैसे ही एक सौ अट्ठासी के ऊपर निकलता है अपने को अपसाइड में टारगेट मिलेंगे एक सौ सत्तानवे, उसके बाद दो सौ प्लस के टारगेट यहाँ पे RVNL में देखने को मिलेंगे। तो ये भी अपने रडार में रख के चलना है। बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में, तो ये अपना होने वाला है IGL, जो कि अपना एनर्जी सेक्टर से होने वाला है। इसने इस डिमांड जोन को फॉलो किया है और फॉलो करते हुए आज की क्लोजिंग ठीक ठाक मिली है, मतलब ट्वेंटी एम ए के ऊपर इसने क्लोजिंग दे दी है। अगर ये सपोर्ट कैसे भी रिस्पेक्ट करता है, ये ब्रेक नहीं होता है, तो अपने को अपसाइड में टारगेट यहाँ पे चार सौ दस, चार सौ पंद्रह के तो आसानी से देखने को मिलेंगे ही। लेकिन जैसे ही ये ऐसा लगता है कि अगर ये ब्रेक नहीं होता है और ये ऐसे करके फिर मार्केट नीचे आती है, ऐसे करके फिर सडनली आपको इस प्रकार की कैंडल यहाँ देखने को मिलेगी, जो कि चार सौ चालीस और उसके बाद लगभग चार सौ अस्सी प्लस के टारगेट यहाँ पे IGL के अंदर देखने को मिलेंगे। तो अगर इसके अंदर फ्रेश पोजीशन बनाई जाएगी तो तीन सौ नब्बे का स्टॉप लॉस होना चाहिए, तीन सौ नब्बे, तीन सौ इक्यानवे का स्टॉप लॉस IGL के अंदर होगा और टारगेट इसके अंदर बहुत बड़े अच्छे खासे देखने को मिलने चाहिए।
बात करते हैं गाइज, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट जाइए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलती है और हम लोग ट्राई करते हैं अपना बेस्ट रिसर्च आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने की, ताकि आपको कुछ लर्निंग भी मिल सके। तो फटाफट जाइए वीडियो को तो लाइक कर ही दीजिए। बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में, तो अपना अगला स्टॉक होने वाला है TATA STEEL. जैसा कि हमने इसे अपने टेलीग्राम में भी अपडेट किया था आपके साथ में बीटीएसटी के तौर पे, तो यहाँ पे एक अच्छा खासा ये रिस्पेक्ट कर रहा है। और बात करें अगर टेलीग्राम की, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट जाइए वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे जाकर आप फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, जाइए और उसको ज्वाइन कीजिए फ्री ऑफ कॉस्ट, जहाँ पे आपके साथ पूरी research free of cost share की जाती है। तो फटाफट जाइए और चैनल को ज्वाइन कीजिए। यहाँ पे देखें तो एक अच्छा खासा डिमांड जो हम लोग नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ यहाँ से रिकवरी ठीक ठाक हुई है। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये एक सपोर्ट भी रेंज बनता था, क्योंकि यहाँ पे एक सपोर्ट था। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे अगर इसका स्टॉप लॉस रखा जाए 227 का, मतलब सॉरी 127 का बहुत छोटा है। आ, यहाँ पे फिर जैसे ही आज के हाई को क्रॉस करेगा अपने को अपसाइड में टारगेट 134, उसके बाद 136 प्लस के शॉर्ट टर्म में टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो ये अपने रडार में रख के चलना है। बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में, तो अपना होना है city union bank. City union की बात करें तो इसने प्रॉपर डिमांड जोन के अंदर एंट्री दी है और आज इसने 145 के आसपास का लो बना के एक सौ उनचास पे क्लोजिंग दी है। ये हो सकता है आने वाले टाइम में ये गैप फिल करता हुआ देखे एक सौ तिरपन, एक सौ पचपन, और अगर मार्केट सपोर्ट करती है तो 161 भी जाता हुआ दिख सकता है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अगर इसके अंदर एक फॉल आता है जो इसके अंदर 140 के आसपास अगर इसके अंदर एंट्री मिले तो इसके अंदर 136, 135 के स्टॉप लॉस के साथ में इसके अंदर पोजीशन बनाई जा सकती है। ये काफ़ी सेफ होगा और यहाँ से जो यहाँ पे अपसाइड की रैली देखने को मिलेगी वो मुझे लग रहा है बहुत अच्छी खासी ऊपर होनी चाहिए। तो ये मेरा दो व्यू है। अगर इसके अंदर एक स्टॉप लॉस 144 के साथ में आप लोग होल्ड कर सकते हैं तो होल्ड कीजिए। अपसाइड में ये जो टारगेट बताया वो हो सकते हैं, लेकिन अगर किसी प्रकार से मार्केट के फॉल के या किसी प्रकार से अगर आपको एक सौ चालीस उनचालीस के आसपास एंट्री मिले तो ये बेस्ट एंट्री होने वाली है। बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में, तो अपना अगला स्टॉक होने वाला है कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक की अगर बात करें उससे पहले डिस्क्लेमर जानना बहुत जरूरी है कि गाइज इस वीडियो के अंदर जो भी लेवल्स आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं जस्ट एजुकेशन पर्पस है, कुछ भी बाइंग या फिर सेलिंग करने से पहले एक बार खुद की रिसर्च जरूर कर लें। यहाँ पे देखें तो लगभग ट्वेंटी ई एम ए के आसपास से इसकी आज की रिकवरी आई है। यहाँ पे देखें तो इसके अंदर बुलिश तभी होना है जब ये क्लोज, इसको क्रॉस करता हुआ दिखे, जो कि अठारह सौ पैंसठ का लेवल होने वाला है। अठारह सौ पैंसठ छियासठ का लेवल जैसे ही ये क्रॉस करेगा इसके अंदर बड़े टारगेट देखने को मिलेंगे, जो कि 1900 और लगभग 1950 के लेवल देखने को मिल सकते हैं कोटक महिंद्रा बैंक में। तो ये अपने रडार में रख के चलना है। गाइस इसी प्रकार ये थी हमारी रिसर्च कल के लिए मार्केट के व्यू के ऊपर। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट जाइए और वीडियो को सॉरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, कीप वॉचिंग वीडियोस।